Spoken English Lessons में आपका स्वागत है इतना समझ लिया जाए Hello Ramesh, You didn't, did not come here yesterday. Where did you go? You didn't come here, तुम यहाँ नहीं आए थे. यहाँ भूर क्रदंत की रचना है, इस विशय में विस्तार से फिर सोचेंगे. निशेद वाचक वाक्य बनाने के लिए सहाई कारक ख्रिया पद्र का उप्योग होता है. Yesterday गुजरा हुआ कल आने वाला कल, टुमॉरो और आज के लिए टुडे का उप्योग होता है. We did not have a holiday yesterday. कल हमारी छुट्टी नहीं थी. भूतकाई के प्रशनार्थ वाक्य में भी सहाई कारक क्रिया पद्र का उप्योग होता है. इस बारे में ज्यादा चर्चा बाद में करेंगी. सच माने तो यह वाक्य का भाशांतर तुम कहां गए ऐसा होता है. लेकिन हिंदी में तुम कहां गए थे का उप्योग होता है. वी वेंट तु द जू. वेंट गए थे. गो क्रिया पद का यहां भूतकाल का रूप है. वी वेंट तु आर अंकल्स हाउज येस्टेडे. कल हम चाचा के घर गए थे. वी वेंट तु जू हूँ लास्ट संडे. पिछले रमी बार को हम जू हूँ गए थे. द चिल्डर्न वेंट तु प्लेइ ओन द प्लेइ ग्राउंड. बच्चे खेल के मैदान में खेलने गए. जू प्राणी संग्रह स्थान. देर आर मैनी अनिमल्स इन द जू. प्राणी संग्रह स्थान में बहुत से प्राणी है. प्राणी संग्रह स्थान हमारे घर से दूर है. जू लॉजी यानि प्राणी शास्त्र. वी लर्न जू लॉजी अच दा कॉलेज. हम कॉलेज में प्राणी शास्त्र सीखते हैं. इस टिचॉरियल को देखने के लिए धन्यवाद. मिलते हैं अगले लेसन में.